हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है Ashish Classes पर। ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून का एडिटोरियल हम डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करने से पहले बता दूं आपको कि आपको डाउनलोड कर लेना है Ashish Classes एप्लीकेशन। यहां पर आपको उपलब्ध करवाए गए हैं कुछ कोर्सेज, जैसे Grammar का पूरा course, zero to advance level का course यहां पर उपलब्ध है। हिंदी टू English Translation वाला बैच यहाँ पे अवेलेबल है, जहाँ पे थर्टी वन क्लासेज अब तक हो चुकी हैं। ठीक है, दोनों ही कोर्सेज डिजिटल बोर्ड पर दिए गए हैं, खास बात ये है। और यहाँ पे जो आपको एडिटोरियल वाला बैच होता है वो मिलेगा Ashish Classes English एप्लीकेशन पर, और ये बैच आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें खास बात यह है कि दो एडिटोरियल्स होते हैं। हालांकि एक एडिटोरियल जो आपको शाम को पाँच बजे मिल रहा है यूट्यूब पर, वही एडिटोरियल मिलता है, लेकिन यह जल्दी मिल जाता है आपको दस ग्यारह बजे के करीब। साथ में इसका पीडीएफ मिलता है और दूसरा एडिटोरियल लेट नाइट को मिलता है विद पीडीएफ। कुछ और बैचेस भी यहाँ पर हैं, जैसे क्लोज टेस्ट पैराजम्बल का बैच है, एसएससी प्रीवियस ईयर पेपर उपलब्ध हैं। ठीक है, ये सब बाई कर सकते हैं आप। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का एडिटोरियल, और उससे पहले देखते हैं कि आज कौन-कौन सी वर्ड्स आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहली बात तो फाइनेंशियल आर्टिकल है, तो बहुत सारे नए वर्ड्स आपको सीखने को मिलेंगे। तो क्रीप एक वर्ड मिलेगा। क्रीप का मतलब ऐसे रेंगना होता है, तो नाउन के रूप में अगर लेंगे इसको तो ग्रेजुअल ग्रोथ को बोलते हैं। धीमी वृद्धि जो होती है या किसी चीज़ में धीमी बढ़ोतरी जो होती है उसको बोलेंगे क्या, आ, क्रीप। दूसरा शब्द आपको मिलेगा रिटार्डेशन। रिटार्डेशन का स्लो डेवलपमेंट, जो क्रीप है वही मीनिंग है इसका, धीमा विकास जो होता है, धीमी गति से होने वाला विकास, रिटार्डेशन, स्लो डेवलपमेंट। मूट वर्ब के रूप में है। मूट का मतलब होता है प्रपोज या इंट्रोड्यूस, कोई चीज़ को प्रस्तुत करना, उसके लिए मूट का प्रयोग करते हैं। नंबर फोर पे मिलेगा स्वीपिंग, एडजेक्टिव है, इसका मतलब एक्सटेंसिव, एक्सपेंसिव, ब्रॉड, विस्तृत को बोलते हैं, extensive, expensive, broad. Number five है स्टिपुलेट, इसका मतलब निर्धारित करना होता है, या फिर कहें to say exactly and officially what must be done, कि ऑफिशियल तरीके से कहना कि भी क्या चीज़ की जानी चाहिए, उसे कहते हैं स्टिपुलेट। इनकॉर्पोरेट का मतलब होता है इंक्लूड या सबसूम, मतलब शामिल करना, ये इनकॉर्पोरेट है, वर्ब है। मैंडेट वर्ब के रूप में लेंगे, इसका मतलब है टू ऑर्डर और रिक्वायर, मेक मैंडेटरी। ये मैंडेटरी वर्ड इसी से बना है, अनिवार्य बना देना। ठीक है, नंबर एट पे है फॉल बैक। फॉल बैक का मतलब पीछे हटना है, रिट्रीट या विड्रॉ, पीछे हटने को बोलते हैं। फिर है on the face of it, ये एक फ्रेज है। फ्रेज का मतलब ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है। देखो यहाँ पे एक दो तीन चार पांच वर्ड हैं, इसलिए फ्रेज कहलाइए। अपेरेंटली ऑस्टेंसिबली इसका मीनिंग होगा ऊपरी तौर पर। ठीक है, नंबर टेन पे है डिसर्निबल। डिसर्निबल का मतलब होता है अपेरेंट या नोटिसेबल, स्पष्ट को बोलते हैं, क्लियर को बोलते हैं। फिर है ऑन द हील्स ऑफ, ये काफी बार इन दिनों में फ्रेज आ रही है, इसका मतलब फॉलोइंग क्लोजली आफ्टर, ठीक बाद में, उसको बोलेंगे on the heels of.
डिग वंस हील का मतलब है बिल्कुल अडिग रहना, जिद पकड़ लेना, एडमेंट हो जाना, हार नहीं मानना, डिसीजन चेंज नहीं करना, ये सब डिग वंस हील। फिर है कंटेंट विद का मतलब डील विद होता है, निपटना होता है। फिर मिलेगा स्क्यूड। स्क्यूड का मतलब किसी एक खास ग्रुप के लिए डायरेक्टेड हो, किसी एक खास समूह के लिए, किसी एक खास स्थान के लिए कोई चीज पक्षपातपूर्ण अगर है तो उसको बोलते हैं स्क्यूड। प्रोट्रैक्टेड का मतलब होता है लंबित, काफी लंबा समय लगा हुआ, प्रोलॉन्ग्ड, एक्सटेंडेड या लॉन्ग इसका सिनोनिम हो सकते हैं। वेयर इन, ये एक एडवर्ब है, इसका मतलब इन विच और इन विच पार्ट, जिसमें। Number 17 hark back. Hark back का मतलब होता है लौटना, मीन्स रिटर्न। नंबर 18 है हिदर टू। हिदर टू का मतलब होता है अनटिल नाउ, अब तक, ये होता है हिदर टू। तो ये सब वर्ड्स मिलेंगे, 18 वर्ड्स मैंने निकाल दिए हैं, और भी वर्ड मिले वो सब आप नोट करेंगे। फाइनेंशियल आर्टिकल है और फाइनेंशियल आर्टिकल तो हम आजकल हर दिन डिस्कस करते हैं, पता है आपको। जिस दिन फाइनेंशियल आर्टिकल नहीं होता the Hindu में, वहां पे मैं फाइनेंशियल एक्सप्रेस के कुछ एक्सट्रैक्ट डिस्कस करता हूं आपके साथ, और अगर मिल जाता है तो ठीक है ही, फिर, फिर फाइनेंशियल एक्सप्रेस जरूरत नहीं है आपको, क्योंकि ये एक ज़रूरत है आज के समय की कि हर एक स्टूडेंट को ये फाइनेंशियल आर्टिकल के जो टर्म्स होते हैं वो समझ में आने चाहिए, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा डिफिकल्टी पैदा करेंगे आपके एग्जाम में। अगर कोई ऐसा कॉम्प्रिहेंशन आ गया, यदि कोई पैसेज ऐसा आ गया जहाँ पे फाइनेंशियल आर्टिकल का कोई एक्सेप्ट दे रखा होगा तो फिर प्रॉब्लम आती है, ठीक है। तो पॉलिसी creep के नाम से आज का editorial है। पॉलिसी का मतलब नीति, creep का मतलब बताया था धीमी जो वृद्धि होती है उसको बोलते हैं स्लो प्रोग्रेस को, स्लो डेवलपमेंट को बोलते हैं। तो पॉलिसी creep का मतलब एक नीति बनाई गई है सरकार के द्वारा, ठीक है। तो ये पॉलिसी creep है, मतलब नीतियां बनाते हो आप, लेकिन मतलब उसमें सोचें समझें, कहीं नुकसान तो नहीं है, है ना। नीति आपने बनाई है तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपने बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट कर दिए हैं रूल्स, इसको लेकर ये आर्टिकल लिखा गया है। तो पॉलिसी जो कि धीमी कर देगी गति को, वो चीज़ यहाँ पे देखने को मिलेगी। किसको लेकर आर्टिकल है? On e commerce and over regulation risk. Over regulation का मतलब है रेगुलेट करने का मतलब नियमों में बांधना, ओवर लगा दिया इसका मतलब जरूरत से अधिक नियमों में बांधने को बोलते हैं ओवर रेगुलेशन। तो ये लिखा हुआ है article e commerce. E commerce जहां भी नाम लो इसका मतलब समझ जाएं, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, अमेजॉन, इनकी बात मैं कर रहा हूं। और बात कर रखी है कि जो आप अत्यधिक नियम, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो चले हो आप रूल्स को लेकर, उसके जो खतरे हैं उसको लेकर आर्टिकल लिखा गया है। तो एंड तक देखना मेरे सभी भाइयों को ये निवेदन है कि एंड तक देखेंगे, कहीं पर भी स्किप नहीं करेंगे, और हर एक छोटे-छोटे बातों को नोट करते चलना, बहुत ज़्यादा मजा आएगा आपको। अगर मेरे साथ आपने editorial, मैं 7 दिन का एक आपको कह सकता हूं कि 7 डेज अगर आप मेरे साथ रेगुलर पूरा editorial देखते हैं तो 8th डे आपकी जो फीलिंग है न्यूज़पेपर को पढ़ने को लेकर आज जो आप फील करते हैं और आफ्टर 7 डेज जो आप फील करेंगे उसमें बहुत बड़ा डिफरेंस आप फील करने वाले हैं।
ठीक है, और ये हकीकत में होता है, जो स्टूडेंट जुड़े हुए हैं उनको पता है इस बात का। काफ़ी सारे कमेंट्स बच्चों के आते हैं जिनमें स्टूडेंट बहुत मेहनत करते हैं, सिनोनिम्स, Grammar कॉन्सेप्ट्स, जो कुछ भी उन्होंने सीखा है पूरे एडिटोरियल में वो सब कुछ वो कमेंट बॉक्स में लिखते हैं। आप उनकी मेहनत देखा करो, उनको देखकर आपको प्रेरित होना चाहिए कि हाँ हम भी ऐसा कर सकते हैं। ठीक है, ज़रूर से शेयर करना वीडियो को, मैक्सिमम शेयर किया करो ताकि और अधिक स्टूडेंट जुड़ें और एक ऐसा प्लेटफॉर्म मैं बना सकूं जिसकी मैं कोशिश कर रहा हूं कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे इंग्लिश का आपको पूरा सॉल्यूशन मिलेगा। आप क्या कहना चाहता देखिएगा, over regulation risk retarding growth. Over regulation से खतरा बढ़ जाएगा किसका? रिटार्डिंग ग्रोथ का। रिटार्डिंग क्या होता है? स्लो प्रोग्रेस होती है, तो धीमी वृद्धि का। एंड जॉब क्रिएशन, और किसका? धीमी वृद्धि और धीमी तरीके से जॉब क्रिएशन होगा, रोजगार सृजन होगा किसमें? ई कॉमर्स सेक्टर में। ई कॉमर्स का मतलब बता दिया मैंने, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, स्नैपडील, ये सब, ये सब क्या हैं? ये सब ई कॉमर्स कंपनीज हैं। तो अगर आप नि-, नियमों को जरूरत से अधिक स्ट्रिक्ट बनाओगे तो उससे खतरा पैदा होगा किस चीज़ का? कि ग्रोथ धीमी हो पाएगी। दूसरा, जॉब क्रिएशन भी धीमा होगा किसमें? ई कॉमर्स सेक्टर में। तो ई कॉमर्स सेक्टर में वृद्धि भी धीमी होगी और जॉब क्रिएशन भी धीमा होगा अगर आप जरूरत से अधिक स्ट्रिक्ट हो जाओगे रूल्स को लेकर। ओवर रेगुलेशन सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब रिस्क है, रिटार्डिंग का मतलब धीमी प्रोग्रेस को बोलते हैं, ये बता दिया था मैंने आपको। अब देखिए बेयरली, बेयरली का मतलब हार्डली है, बेयरली का मतलब स्केर्सली है, मतलब मुश्किल से, ठीक है। तो मुश्किल से 11 महीने ही हुए थे आफ्टर द गवर्नमेंट नोटिफाइड, जब गवर्नमेंट ने अधिसूचित किया था, नोटिफाई किया था क्या? कंज्यूमर प्रोटेक्शन रूल्स 2020, जो उपभोक्ता संरक्षण नियम है 2020 के, उनको जब नोटिफाई किया था उसके 11 महीने बाद में ही the department of consumer affairs, तो कंज्यूमर अफेयर्स का मतलब हो गया उपभोक्ता के मामले, उनका जो एक विभाग है उसने क्या किया, has mooted a set of sweeping amendments. Moot का मतलब क्या बताया था, आप कह सकते हो सजेस्ट करना या फिर कह सकते हो इंट्रोड्यूस करना, प्रस्तुत करना। स्वीपिंग का मतलब क्या बताया था, स्वीपिंग का मतलब होता है व्यापक, एक्सटेंसिव कह सकते हो, एक्सपेंसिव कह सकते हो, व्यापक, विस्तृत, इसके लिए स्वीपिंग वर्ड का यूज करते हैं। अमेंडमेंट्स का मतलब संशोधन होता है, अमेंडमेंट का मतलब चेंजेस होते हैं, ऑल्टरेशन होता है। तो जो डिपार्टमेंट है कंज्यूमर अफेयर्स का, उसने प्रस्तुत किया क्या, सेट ऑफ स्वीपिंग अमेंडमेंट्स, मतलब काफी सारे सुझाव यहाँ पे दिए हैं, काफी सारे बदलावों के लिए इसने कहा है। ऑस्टेंसिबली मतलब अपेरेंटली, नोट कर लेना इस मीनिंग को। ऑस्टेंसिबली का, ऑस्टेंसिबली का मतलब अपेरेंटली, क्लियरली, स्पष्ट रूप से ये अमेंडमेंट्स किस लिए किए गए हैं, to protect the interest of consumer, कि कंज्यूमर्स उपभोक्ता हैं उनके हितों को सुरक्षित रखने के लिए। इंटरेस्ट का मतलब यहाँ पे हित है, और किसके लिए, एंड एनकरेज और प्रोत्साहित करने के लिए क्या चीज़, free and fair competition in the market, कि मार्केट में बिल्कुल मुक्त रूप से फ्री कंपटीशन हो और फेयर कंपटीशन, मतलब प्रतिस्पर्धा जो है वो एकदम, अ, स्वच्छ प्रतिस्पर्धा होनी, स्वस्थ प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए, कहीं पर भी बायस्ड नहीं होना चाहिए कि किसी खास प्रकार के सेलर्स के प्रति ही आपका झुकाव है, ऐसे नहीं हो। उपभोक्ताओं का कुछ का हित है कुछ का अहित है, ऐसा नहीं हो। सभी को समान अवसर मिले, सभी को मतलब अच्छे लाभ मिले, इस प्रकार का चीज़ बनाने के लिए अमेंडमेंट प्रस्तुत किए हैं। तो ये आपका एक सेंटेंस पूरा यहाँ पे होता है। इस सेंटेंस को मैं रिपीट कर दूं तो अब आपको भी अगर एडिटोरियल पढ़ना है खुद से तो क्या आपकी अप्रोच होनी चाहिए वो आप सीखिए। देखिए, गवर्नमेंट सब्जेक्ट है, इसकी वह नोटिफाइड है कि मुश्किल से 11 महीने ही हुए थे जब गवर्नमेंट नोटिफाई किया। क्या नोटिफाई किया? 2020 में कंज्यूमर प्रोटेक्शन रूल्स के बारे में बताया था, उसके 11 महीने बाद में ही क्या किया? 11 महीने बाद में the department of consumer affairs, consumer affairs का जो डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट यहाँ पे सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब है हैज मूटेड। इस डिपार्टमेंट ने क्या किया? A set of sweeping amendments यहाँ पे प्रस्तुत किए। यहाँ पे एक बहुत बड़ी संख्या में संशोधन जो बताए, मतलब विस्तृत रूप से संशोधन बताए। तो मूट और स्वीपिंग का मतलब क्या है, we have discussed earlier. Ostensibly मतलब क्लियरली होता है या अपेरेंटली होता है, ठीक है, स्पष्ट रूप से किस लिए, ताकि कंज्यूमर्स के, अ, इंटरेस्ट जो है उसको प्रोटेक्ट कर सकें, and second thing free and fair competition जो मार्केट में उसको एनकरेज कर सकें, इसके लिए, ठीक है। आगे देखिए, अमंग देम, अब ये देम किसके लिए आ रहा है मेरा प्रश्न आपसे है, तो आप समझ गए होंगे, नहीं समझे तो समझिए कि अमेंडमेंट्स के लिए है कि जो जो संशोधन की बात इन्होंने की थी ना, उन संशोधनों में कौन-कौन सी चीज़ें अब यहाँ पे लेखक थोड़ा सा विस्तार से बताएगा कि कौन-कौन से संशोधनों की बात आपने यहाँ पे की है। तो कह रहा है अमंग देम, उनमें से इज अ नॉर्म, एक तो नियम है, नॉर्म का मतलब लॉ कह सकते हो, नॉर्म का मतलब कोई नियम कह सकते हो। स्टिपुलेट का मतलब क्या होता है कि रिक्वायर करते हैं अगर आप, मतलब कोई चीज़ ऑर्डर या रिक्वायर, मतलब आप मैंडेटरी, मतलब कोई सॉरी डिटरमिन कर देते हो। स्टिपुलेट का मतलब कर दो डिटरमिन करना, निर्धारित करना, किसी चीज़ के लिए आप तय करते हो कि ये चीज़ें होनी चाहिए, उसको स्टिपुलेट बोलते हैं, ठीक है। तो उन संशोधनों में एक नियम है और उस नियम में क्या कहा गया है, यह तय किया गया है कि the appointment of a chief compliance officer, कि एक मुख्य कंप्लायंस का मतलब अनुपालन, जो पालन करवा सके ऑफिसर, एक ऐसे ऑफिसर की नियुक्ति की जाए जो मुख्य अनुपालन अधिकारी हो। दूसरा, a nodal contact person, nodal person या नोडल ऑफिसर वो ऑफिसर या वो पर्सन होता है जो कोई संगठन नियुक्त करता है किसी खास पर्पज के लिए, किसी खास पर्पज के लिए आपने किसी व्यक्ति को नियुक्त किया, वो नोडल ऑफिसर या नोडल पर्सन कहलाता है। इसमें कहा गया है कि एक नोडल कॉन्टैक्ट ऑफिसर बनाया जाए, किस लिए, twenty four into seven coordination, coordination समन्वय, ताकि सबको साथ मिलकर काम कर सकें, सभी के आपसी सहयोग से काम हो सके। तो चौबीस गुना सात का मतलब है कि चौबीसों घंटे और सातों दिन, मतलब कहीं पर भी ऐसा नहीं हो कि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन कहीं कोई अवकाश नहीं, कहीं कोई अंतराल नहीं, कहीं कोई इंटरवल नहीं, आप जब चाहें तब उस व्यक्ति, वो व्यक्ति जो है वो कोऑर्डिनेशन में रहेगा किसके साथ, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज। ये कौन सी एजेंसीज हैं? ये वो एजेंसीज हैं जो कानून को लागू करती हैं, उनके साथ ये कॉन्टैक्ट में रहेगा। और एक दूसरा जो संशोधन है उसमें कहा गया है another requiring e commerce entities, entities का मतलब ऑर्गेनाइजेशन होता है, ग्रुप होता है, कि इसमें कहा गया है कि जो ई कॉमर्स एंटिटीज हैं, जो ई कॉमर्स वाले जो कंपनीज हैं, जैसे फ्लिपकार्ट है, अमेजॉन है, ये सब ऑफरिंग इंपोर्टेड गुड्स और सर्विसेज। अब कौन सी एंटिटीज? वो एंटिटीज जो ऑफर कर रही हैं इंपोर्टेड, गुड्स मतलब वो सामान जो आयात किया हुआ है, सर्विसेज तो आयातित जो सेवाएं हैं उनको अगर कोई ऑफर करती है सर्विसेज ये कंपनीज, इनकॉर्पोरेट तो वो क्या करें, शामिल करें। इनकॉर्पोरेट का मतलब शामिल करना है। इंक्लूड या सबसूम हमने पढ़ा था इसका। अब फिल्टर मैकेनिज्म, मैकेनिज्म जहां भी आएगा इसका मतलब सिस्टम है। फिल्टर का मतलब समझते ही हो आप, फिल्टर क्या करता है, फिल्टर मतलब अशुद्धियों को दूर कर देगा, मिलावट जो भी है उसको दूर कर देगा। मतलब फिल्टर का मतलब है कि आप जो चीज़ें अनवांटेड है उसको अलग कर सकते हो, वो फिल्टर है। तो एक, एक फिल्टर मैकेनिज्म, एक फिल्टर सिस्टम ये शामिल करें, किस लिए, ताकि वो पहचान करें गुड्स की, पह-, अ, सामान की, based on country of origin, किसके आधार पर, कि वो सामान कौन सी कंट्री ने बनाया है उसके आधार पर। एंड सजेस्ट ऑल्टरनेटिव्स, और क्या करें, ऑल्टरनेटिव्स मतलब विकल्प सुझाए। ऑल्टरनेटिव के साथ साथ एक वर्ड और आप लिख लें, ऑल्टरनेट। ऑल्टरनेट जो होता है वो होता है एक छोड़कर दूसरा, ऑल्टरनेटिव जो होता है वो होता है वैकल्पिक। तो दो विकल्प सुझाए किसके लिए, to ensure a fair opportunity, कि एक बिल्कुल सही अवसर मिले, फेयर अपॉर्चुनिटी मिले, ये सुनिश्चित की जाए फेयर अपॉर्चुनिटी किसके लिए, डोमेस्टिक गुड्स की, घरेलू सामान भी बिक सके, कहीं ऐसा नहीं हो कि विदेशी सामान ही बेचे जा रहे हो। आपको एक ऐसा मैकेनिज्म बनाना है जिससे आपको सही अनुपात में डोमेस्टिक जो सामान है उसको भी बेचना है। यहाँ तक मैं फिर बताऊंगा ताकि आपको पूरी कहानी समझ में आए। तो ये जो संशोधन थे ना, इन संशोधनों में एक नियम बताया गया है, उस नियम के तहत ये बात निर्धारित की गई है कि चीफ कंप्लायंस ऑफिसर को नियुक्त किया जाए। इन संशोधनों में बात की गई, सरकार ने संशोधन बताया ना कि ये अमेंडमेंट्स होने चाहिए। उन अमेंडमेंट्स में एक बात तो ये है कि एक नियम उसके तहत तो चीफ कंप्लायंस ऑफिसर की नियुक्ति करनी है, एक नोडल कॉन्टैक्ट ऑफिसर को नियुक्त करना है ताकि चौबीस गुणा सात वो कोऑर्डिनेशन में रहे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के। और एक और जो संशोधन है उसमें ये चाहा गया है, ये रिक्वायर किया गया है कि ई कॉमर्स कंपनी जो है वो, वो ऐसी ई कॉमर्स कंपनी जो इंपोर्टेड गुड्स और सर्विसेज को ऑफर करती हैं, वो कंपनीज क्या करें, एक फिल्टर मैकेनिज्म को शामिल करें ताकि वो जो ओरिजिन है, जिस कंट्री से वो सामान आया है, जो कंट्री उस सामान को बनाती है उसकी पहचान कर सकें और साथ में ऐसे विकल्प यहाँ पे सजेस्ट कर सके ताकि डोमेस्टिक गुड्स को भी फेयर अपॉर्चुनिटी मिले, उनको भी एक सही अवसर मिले, कहीं ऐसा ना हो कि विदेशी सामान ही बिकता रह जाए, हमारा सामान बिके ही नहीं। ये संशोधन किया गया। अगला संशोधन क्या था, अ थर्ड, तो तीसरा संशोधन है मैंडेट्स। मैंडेट का मतलब क्या था, टू मेक मैंडेटरी, अनिवार्य बना देना। तो तीसरा संशोधन है। अब ये ए थर्ड, आप सोचोगे कि सर द थर्ड होना चाहिए। अब द थर्ड हालांकि ऑर्डिनल नंबर है, द लगा सकते थे, लेकिन द तब लगाएं आप जब निश्चित होता कि तीसरा क्रम इसी का है। अब ये तो एक्चुअल में काउंट करवा रहा जो संशोधन थे बहुत सारे उनमें से, इसलिए अनिश्चित है हमारे लिए, हमारे लिए तो वो डेफिनेट है नहीं फैक्ट, इस कारण से अ थर्ड है। तो एक तीसरा जो चीज़ है उसमें ये अनिवार्य बनाया गया है कि ये fall back liability, fall back का मतलब क्या होता है, विड्रॉ करना है ना, पुल आउट करना, रिट्रीट करना, पीछे हटना, लाइबिलिटी मतलब जवाबदेही। तो तीसरा जो संशोधन है उसमें यह अनिवार्य कर दिया गया है कि फॉल बैक लाइबिलिटी आपको निभानी पड़ेगी। कहने का मतलब आपको विड्रॉ होना पड़ेगा, आपको पीछे हटने की जो जिम्मेदारी है वो निभानी पड़ेगी। ऑन मार्केट प्लेसेस, कहां पर, ऑनलाइन मार्केट प्लेस की बात है। एक तो ऑफलाइन बाजार है जहां पे छोटे छोटे शॉपकीपर हैं, बड़े शॉपकीपर हैं, हम फिजिकल फॉर्म में सामान खरीदने जाते हैं। एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहां पे घर बैठे सामान मंगवा सकते हैं, वो ऑनलाइन मार्केट प्लेसेस हैं। इन द इवेंट ऑफ, किस घटना में, किस स्थिति में, नॉन डिलीवरी ऑफ गुड्स और सर्विसेज टू द कंज्यूमर, कि अगर उपभोक्ता को कोई सामान नहीं मिल पाया, कोई सर्विसेज नहीं मिल पाई, नॉन डिलीवरी का मतलब डिलीवर नहीं हो पाया, तो फिर तीसरे संशोधन में कहा गया है कि भाई जिस कंपनी के द्वारा सामान भेजा गया और वो उसका डिलीवर नहीं हुआ, कोई भी सर्विसेज चाहेगी वो डिलीवर नहीं हुआ, तो आपको एक जवाबदेही यहाँ पे देनी पड़ेगी, आपकी जवाबदेही बनती है, आपको जिम्मेदारी निभानी पड़ेगी, तो आप जिम्मेदार होंगे उस चीज़ के, ठीक है, खामियाजा भुगतना पड़ेगा, कहने का मतलब ये है। तो अ थर्ड है, इसकी वर्ब है वो मैंडेट है। फॉल बैक का मतलब रिट्रीट, विड्रॉ, पुल बैक, ये सब होता है। लाइबिलिटी का जवाबदेही होता है, ठीक है, और बाकी बहुत सामान्य सी बात थी। आगे देखिए, Registration has also been made mandatory. अब देखो रजिस्ट्रेशन को भी मैंडेटरी कर दिया गया, ऑल्सो का मतलब भी, और ऑल्सो का प्रयोग बता दूं मैं आपको कि सेंटेंस के स्टार्ट में कर सकते हो, ठीक है। सेकंड थिंग, आप हेल्पिंग वर्ब के बाद में कर सकते हो। थर्ड थिंग, अगर हेल्पिंग वर्ब नहीं हो तो मेन वर्ब से पहले कर सकते हो। तो यहाँ तो हैज हेल्पिंग वर्ब थी तो इसके बाद में कर दिया इसने, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन को भी क्या कर दिया गया, अनिवार्य कर दिया गया। और ये पैसिव हुआ कि नहीं, क्योंकि बी के साथ में थर्ड फॉर्म है, इसका मतलब मैं इसको क्या कहूंगा कि पैसिव स्ट्रक्चर है। तो रजिस्ट्रेशन को अनिवार्य कर दिया गया है किसके लिए, सारे ई कॉमर्स प्लेयर्स। अब इस प्लेयर्स को खिलाड़ी मत पढ़ना, ये कंपनी से मतलब है, जो भी ई कॉमर्स कंपनी है उनके लिए रजिस्ट्रेशन को भी क्या कर दिया गया है, अनिवार्य, कि अगर आप ई कॉमर्स कंपनी चला रहे हो तो आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, ऐसे आप सामान नहीं बेच पाओगे। अगली बात की गई है स्पेसिफिक फ्लैश सेल्स। तो ये समझो फ्लैश सेल्स क्या होती है, कंपनीज निकालती है ऑफर शॉर्ट टाइम के लिए कि भी 24 घंटे के अंदर अगर आप ये सामान खरीदते हैं 30% ऑफ मिलेगा, है ना। इस प्रकार के थोड़े समय के लिए जो ऑफर निकाले जाते हैं उसको फ्लैश सेल्स बोलते हैं। इंक्लूडिंग, इंक्लूडिंग प्रेपोजिशन है, इसका मतलब इसमें शामिल है। बैक टू बैक वंस, तो वो सेल जो बैक टू बैक आती है एक के बाद एक, आज सेल निकाल दी, कल फिर आ जाएगी, परसों फिर किसी और प्रोडक्ट पर, तो ये जो सेल्स हैं उनकी बात ये कर रहा है। फिर कह रहा है are set to be banned. अब ये जो सेल हैं इनको तैयारी कर ली गई है। सेट टू का मतलब दो काम, दो मतलब समझना इसके। एक तो होता है कि प्रिपेयर होना, तैयार होना कोई काम करने के लिए, एक होता है शुरुआत करना किसी काम की, बिगिन टू do something और to get ready to do something, both meanings are conveyed by this phrase set to, ठीक है। तो सेट टू का मतलब यहां पे करें तैयार है, तो ये तैयारी कर ली है इनके लिए कि इनको बैन कर दिया जाए, इन पर प्रतिबंध लगा दिया जाए, कोई सेल वेल नहीं लगेगी, ठीक है। फिर समझना, रजिस्ट्रेशन को क्या कर दिया गया, अनिवार्य कर दिया गया। रजिस्ट्रेशन की वर्ब क्या है, हैज बीन मेड है, पैसिव वॉइस है, है ना। ऑल्सो का प्रयोग बताया मैंने, किसके लिए, सभी ई कॉमर्स कंपनीज के लिए। फिर आगे कह रहा है कि स्पेसिफिक मतलब विशेष, स्पेशल, जो फ्लैश सेल्स होती हैं जिसमें एक के बाद एक सेल जो जारी करती है कंपनी वो भी शामिल हैं, इनके लिए तैयारियां कर ली गई है कि इनको बैन कर दिया जाए, ठीक है। And all entities must provide information within 72 hours on any request made by an authorized government agency probing any breach of law, including cyber security issues.
और सारी की सारी जो एंटिटीज़ हैं, एंटिटीज़ का मतलब भी कंपनीज हो गया, देखो प्लेयर्स नाम लिया, एंटिटीज़ नाम लिया, कंपनीज नाम लिया, सब एक ही बात है, सभी कंपनीज की बात कर रहे हैं। और सारी जो कंपनियाँ हैं उनको मस्ट प्रोवाइड, जहाँ कहीं भी आप मस्ट देखें समझ जाना कि ये कंपल्सन है, ये ऑब्लिगेशन है, ज़रूर से ज़रूर होना ही चाहिए। जैसे you must come to me, तुम्हें आना ही पड़ेगा। You must work hard, आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी, करना ही चाहिए, बहुत ज़रूरी है, बहुत बाध्यता है, उसके लिए मस्ट का प्रयोग करते हैं। और सारी जो एंटिटीज़ हैं उनको क्या करना चाहिए, प्रोवाइड करना ही चाहिए क्या, इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन के बारे में बता दूँ कि इंफॉर्मेशन अनकाउंटेबल नाउन होती है। And wherever I mention the word uncountable it means कि आप इंफॉर्मेशन मतलब उस पर्टिकुलर नाउन में we can not add S और E S to make them plural because that is singular already. Uncountable का सिंगुलर होता है तो उसमें एस और ई एस नहीं जुड़ेगा। And second thing, we can not add a और an before that particular noun, और उससे पहले आप ए और एन भी नहीं जोड़ सकते क्योंकि वो सिंगुलर है और अनकाउंटेबल है, और ए और एन का प्रयोग काउंटेबल से पहले करते हैं, तो इंफॉर्मेशन नहीं हो सकता और एन इंफॉर्मेशन मत कर देना, गलत हो जाएगा, ठीक है। और सभी एंटिटीज के लिए अनिवार्य है कि वो यहाँ पे सूचना दें कितने समय में, बहत्तर घंटे के भीतर भीतर, विद इन प्रेपोजिशन है, इसका मतलब जो भी समय सीमा दे रखी है उसके भीतर भीतर। किस पे इंफॉर्मेशन देनी है, कोई भी रिक्वेस्ट अगर की गई है, कोई भी अगर रिक्वेस्ट डाली गई है किसके द्वारा, किसी भी ऑथराइज्ड गवर्नमेंट एजेंसी के द्वारा, वो गवर्नमेंट एजेंसी जो अधिकृत है उसके द्वारा कोई अगर रिक्वेस्ट डाली गई है तो 72 आवर्स में आपको इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी। और किसकी रिक्वेस्ट डाली गई है, प्रोबिंग यानी ब्रीच, कोई भी गवर्नमेंट एजेंसी जो कि जाँच कर रही है, प्रोब का मतलब जाँच करना है, नोट कर लेना, इन्वेस्टिगेट करने को प्रोब बोलते हैं, प्रोब बराबर इन्वेस्टिगेट, ऐसा का ऐसा नोटबुक में डाल लीजिए, प्रोब बराबर इन्वेस्टिगेट। तो जाँच कर रही है any breach of law. Breach क्या होता है, ब्रीच का मतलब तोड़ना, वायलेशन, नोट करना, ब्रीच बराबर वायलेशन मतलब तोड़ना। तो अगर कोई कानून तोड़, तोड़ रही है, कोई भी कानून का उल्लंघन किया गया है, उसकी जाँच अगर एजेंसी कर रही है जिसमें शामिल है, कानून के उल्लंघन में शामिल है साइबर सिक्योरिटी इशू, कई बार साइबर सिक्योरिटी इशू भी आते हैं कि कोई भी हैकर है वो आपकी वेबसाइट हैक कर लेगा, आपसे फिर आपको ब्लैकमेल किया जाएगा, इस प्रकार की चीज़ें भी देखने को मिलती हैं। तो ये सब चीज़ें हैं ना, इसके लिए जाँच कर रही एजेंसीज के द्वारा अगर कोई रिक्वेस्ट डाल दी गई है तो सारी कंपनीज को बहत्तर घंटे में इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी, ठीक है। एक बार फिर समझिएगा यहाँ से, तो रजिस्ट्रेशन को कर दिया गया है अनिवार्य, किसके लिए, सारी ई कॉमर्स कंपनीज के लिए। और बैन करने की संभावना किसकी है, बैन करने की तैयारी कर ली है फ्लैश सेल्स को, जिसमें एक के बाद एक सेल्स जो जारी करती हैं कंपनीज, उनको भी तैयारियाँ कर ली है कि उनको बैन कर दिया जाए। और सारी कंपनीज के लिए कह दिया गया है कि भाई ये अनिवार्य होगा, जरूर से जरूर वो इन्फॉर्मेशन दे बहत्तर घंटे के भीतर उस रिक्वेस्ट पर जो रिक्वेस्ट की गई है किसी भी सरकारी एजेंसी के द्वारा जो ऑथोराइज्ड है, वो एजेंसी जो कि किसी भी, अ, कानून के उल्लंघन की जाँच कर रही है जिसमें साइबर सिक्योरिटी इश्यूज भी शामिल हैं, इंक्लूडिंग प्रेपोजिशन है। बाकी अगर सब्जेक्ट वर्ब की अगर बात करेंगे, रजिस्ट्रेशन सब्जेक्ट था, उसकी वर्ब हैज बीन मेड थी, ऑल एंटिटीज सब्जेक्ट है, उसकी वर्ब मस्ट प्रोवाइड है, और बाकी सब चीज़ें बहुत आसान थी। आगे, while on the face of it, on the face of it का मतलब होता है क्लियरली, ऑस्टेंसिबली, अपेरेंटली, ये सब मीनिंग देगा ये।
तो यद्यपि बड़ा स्पष्ट सी बात है, ऊपरी तौर पर देखें अगर ऐसा कह सकते हो, none of these new rules, तो जितने भी नए रूल्स ये आए हैं ना उनमें से एक भी रूल ऐसा नहीं है अपीयर्स, ऐसा लगता नहीं है एक्सेप्शनेबल कि ये अपवाद स्वरूप है। भी आप कहो एक्सेप्शनेबल किसको बोलोगे? जैसे कोई चीज़ तो एक सामान्य जैसा होता आया है वैसा ही हो, और एक चीज़ बिल्कुल अलग हटकर, लीक से हटकर हो जाए तो वो एक्सेप्शनेबल है, ठीक है। एक्सेप्शनेबल का अगर पार्ट ऑफ स्पीच पूछूं तो क्या होगा, तो आप फटाक से बोलेंगे कि सर एडजेक्टिव होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि ये एबल एंडिंग है, and the word ending in able are always और most of the time are called adjectives. तो कह रहा है वाइल, ये कंजंक्शन है, अगर ऊपरी तौर पर देखें तो इनमें से कोई भी रूल ऐसा नहीं है जो ऐसा अपीयर होता हो कि एक्सेप्शनेबल है। अच्छा जी, यहाँ एक फैक्ट भी समझ, समझ लो, नन ऑफ द हो या द नहीं हो तो फिर आपको देखो नन ऑफ दीज दे रखा है, कुछ भी हो, नन ऑफ दीज हो सकता है, नन ऑफ द हो सकता है, none of plus possessive adjective हो सकता है, आगे जो भी नाउन आएगी प्लूरल आएगी, ये फैक्ट है। अगर वर्ब लगानी है तो वो सिंगुलर प्लूरल दोनों आ सकती है, हालांकि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप सिंगुलर याद रखें, लेकिन नन वाले केस में प्लूरल नाउन भी, प्लूरल वर्ब भी लग सकती है, ध्यान रखिएगा इस चीज को। स्पेशली का मतलब पर्टिकुलरली, विशेष करके when e commerce top the national consumer helpline complaint chart, विशेष करके तब जब ई कॉमर्स जो सेक्टर है वो जो national consumer helpline complaint chart है, देखो एक ये शिकायत का चार्ट है कि मतलब जिन कंज्यूमर के द्वारा किस किस चीज की शिकायत की गई है उनमें सबसे टॉप पर कौन है, ई कॉमर्स कंपनीज टॉप पर है, ठीक है। ऐसी कंडीशन में there is still a distinctly discernible pattern, there से स्टार्ट है तो इन्वर्जन है, a distinctly discernible pattern, pattern noun है, डिसर्नेबल एडजेक्टिव है, डिस्टिंक्टली एडवर्ब है, ए डिटर्मिनर है, ठीक है। तो स्टिल का मतलब इवन नाउ है, अभी भी, अभी भी एक, एक ऐसा पैटर्न है जो नोटिसेबल है, discernible, noticeable, obvious, distinctly, apparently, ostensibly, बिल्कुल स्पष्ट रूप से। तो स्पष्ट रूप से नोटिस करने योग्य एक पैटर्न बना हुआ है। टू द चेंजेस का मतलब इन बदलावों को लेकर, इन परिवर्तन, इन अमेंडमेंट्स को लेकर। फिर समझना, यहां दो क्लॉज हैं, एक वाइल से स्टार्ट करके कहां तक का क्लॉज है देखो बताता हूं कि यद्यपि ऐसा दिखता है ऊपर से देखने पर कि जितने भी ये बदलावों की बात की गई है ना, ये नए रूल्स की बात की गई है, ये कोई भी रूल इनमें से ऐसा लगता नहीं है कि एक्सेप्शनेबल हो। और विशेष करके तब जब नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन की कंप्लेंट चार्ट में सबसे ऊपर टॉप कौन कर रहा है, ई कॉमर्स कंपनीज कर रही है, सबसे ज़्यादा फ्रॉड होता है तो ई कॉमर्स कंपनीज के द्वारा होता है, ठीक है। फिर यहाँ पे फिर भी एक डिस्टिंक्टली डिसर्नेबल पैटर्न है टू द चेंजेस, मतलब ये जो चेंजेस किए गए हैं ना उसमें खास तरीके का पैटर्न यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। मतलब कुछ अलग तो नहीं है। अगर आप कहो कि भाई इतने रूल्स बना दिए तो हमने कभी सुना ही नहीं, ऐसा नहीं सुना नहीं है। हमेशा मतलब ये जो रूल्स हैं पहले भी आ, सरकार ने बनाए हैं ऐसे रूल्स, कोई नई बात नहीं है, लेकिन एक खास पैटर्न यहाँ पे इन रूल्स को इंप्लीमेंट करने में फॉलो किया गया है। अगर मैं Grammar की बात करूंगा यहाँ पे तो नन सब्जेक्ट था, इसकी वर्ब अपीयर्स है। फिर ई कॉमर्स सब्जेक्ट है, टॉप्स इसकी वर्ब है। On the face of it एक फ्रेज हमने देखा था, अपेरेंटली, ऑस्टेंसिबली, ऑब्वियसली, क्लियरली, ये सब मीनिंग होगा। ई कॉमर्स सब्जेक्ट है, टॉप्स इसकी वर्ब होगी। और अ डिस्टिंक्टली डिसर्निबल पैटर्न यहाँ पे सब्जेक्ट है तो इसकी वर्ब है वो इज है, वो इससे पहले है क्योंकि इन्वर्जन लग चुका है देयर से स्टार्ट होने पर। आगे देखिए फॉलोइंग, फॉलोइंग का मतलब होता है अनुसरण करते हुए। On the heels of the recent IT rules, on the heels of का मतलब क्या होता है, just after something, following closely after, है ना, ये सब होता है ठीक बाद में। तो ये कह रहा है कि IT rules हैं। अब मैं इसको पूरा विस्तार से पढ़ूं तो दे रखा है intermediary guidelines and digital media ethics code, कुछ भी मान लो रूल्स हैं या IT rules हैं। तो हाल ही में जो IT rules हैं उनके ठीक पीछे पीछे है ना जो ये बनाए गए हैं, तो इनको फॉलो करते हुए the draft e commerce amendments, भी पहले IT rules आए और उसके बाद में आ गए ये अमेंडमेंट्स, ये जो ई कॉमर्स में कुछ संशोधन करने वाले कुछ नियम निकाल दिए। ड्राफ्ट जहां लगाते हो इसका मतलब वो पक्का नहीं बना है, कच्चा ही है, अभी अभी वो पारित नहीं हुआ है, आपने अनुशंसा की गई है, आपके द्वारा वो चीज़ें सजेस्ट की गई है, लेकिन वो माने नहीं माने, सदन के अंदर विवाद, वाद विवाद होगा, अपोजिशन पार्टीज कुछ क्वेश्चन उठाएंगी, फिर जाके सर्वसहमति से बिल पारित होता है, वो सब चीज़ें। तो ड्राफ्ट तब तक है जब तक बिल पारित नहीं हुआ है, पास नहीं हुआ कोई अधिनियम। तो कह रहा है जो ई कॉमर्स अमेंडमेंट्स हैं ड्राफ्ट हैं, मतलब अभी कच्चे हैं, शो तो ये दिखाते हैं क्या, द गवर्नमेंट्स इंक्रीजिंग कीननेस, कि गवर्नमेंट की बढ़ती हुई इच्छा, कीननेस का मतलब तत्परता, ईगरनेस लिख सकते हो, ईगरनेस, इंटरेस्ट। तो गवर्नमेंट की बढ़ती हुई तत्परता दिखाते हैं किस लिए, टू एक्सरसाइज ग्रेटर ओवरसाइट, कि गवर्नमेंट चाहती है कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्या किया जाए, ओवरसाइट। ओवरसाइट क्या होता है, ओवरसाइट का मतलब आप सुपरविजन कह सकते हो, ओवरसाइट का मतलब सुपरविजन, निरीक्षण कह सकते हो, इंस्पेक्शन कह सकते हो, कि गवर्नमेंट चाहती है कि वो ज़्यादा निगरानी बढ़ाए किस पर, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर, समझ रहे हो। तो कह रहा है कि भाई फॉलोइंग, इसको देखते हुए, इसका अनुसरण करते हुए किसका, जो हाल ही में IT rules बनाए गए थे, उसके बाद में ये जो ड्राफ्ट ई कॉमर्स अमेंडमेंट्स आए हैं, तो ये दिखाते हैं, क्या दिखाते हैं कि गवर्नमेंट की कीननेस, बढ़ती भी कीननेस है, कीननेस नाउन है क्योंकि एन ई डबल एस जो एंडिंग वर्ड्स होते हैं वो जनरली नाउन होते हैं, जैसे हैप्पीनेस है, सैडनेस है, कीननेस है, है ना। इंक्रीजिंग एडजेक्टिव है, प्रेजेंट पार्टिसिपल है। तो गवर्नमेंट की बढ़ती हुई इच्छा है कि गवर्नमेंट जो है वो कहीं बड़े स्तर पर सुपरविजन करना चाहती है इन सभी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स का, ये यहाँ पे समझ में आता है। आगे देखिए, the recent the centre है also appears to be signalling its intent, केंद्र सरकार ऑल्सो, ऑल्सो देख लीजिए कैसे लग रहा है मैन वर्ब के पहले। जो मैं बताता हूं उन चीज़ों को अप्लाई करना सीखिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ये प्रश्न पूछते हैं कमेंट्स में कि सर बताइए कैसे रूल्स याद किए जाएं। रूल्स याद करने की जरूरत है ही नहीं, रूल्स कॉन्सेप्ट वाइज जो चीज़ें आपने सीखी हैं या फिर मान लीजिए रूल भी हुआ तो उसको बार बार में अप्लाई करना सीखिए, क्योंकि अल्टीमेटली एप्लीकेशन ऑफ रूल ही आपके लिए लुक्रेटिव होगी, वही आपके काम आएगी।
The centre also appears, केंद्र सरकार ऐसा भी लगता है टू बी सिग्नलिंग कि ये शायद संकेत दे रही हो इट्स इंटेंट, अपने इरादे का। मैं पूछूं इट्स किसके लिए है तो आप कहेंगे सेंटर के लिए है। इंटेंट क्या है तो ये नाउन है क्योंकि पॉजिटिव एडजेक्टिव के बाद में नाउन लगाते हैं। तो केंद्र सरकार ऐसा लगता है कि ये संकेत कर रही है अपने इरादे का। इरादा क्या है इसका? To dig in its heels, क्या देखा था हमने इसका मतलब? मतलब बिल्कुल अड़ियल हो जाना, अडिग हो जाना, रिफ्यूज टू गिव इन हमने देखा था इसका कि आप हारेंगे, मतलब आप समर्पण नहीं करेंगे, आप चेंज नहीं करेंगे। तो सेंटर यहाँ पे ऐसा भी लगता है कि संकेत कर दिया अपने इरादे का। इरादा क्या है कि सरकार यहाँ पे हिलने वाली नहीं है, सरकार ने एकदम जिद पकड़ी हुई है। In an intensifying stand off, किस चीज में? इंटेंसिफाइंग का मतलब बहुत ज्यादा तीव्र हो जाना। स्टैंड ऑफ का मतलब, ये तो आपने वर्ड देखा था, तो भारत और चाइना की बात हम करते हैं, एलएसी पर स्टैंड ऑफ तो काफी बार ये वर्ड आया था। इसका मतलब ग्रिडलॉक होता है, इसका मतलब आप कह सकते हो, अ, स्टैंड ऑफ है, ग्रिडलॉक है, डेडलॉक कह सकते हो। मतलब इसमें क्या होगा, दो पक्ष जिनके बीच में स्टैंड ऑफ है, जिनके बीच में ग्रिडलॉक है, जिनके डेडलॉक है, वो दोनों ही पक्ष क्या हैं, अपनी बातों पे अड़े रहते हैं, कोई भी झुकने को तैयार नहीं होता। तो केंद्र सरकार ऐसा लगता है कि संकेत दे रही है अपने इरादे का कि ये बिल्कुल स्टैंड ऑफ की स्थिति में है। और स्टैंड ऑफ कैसा है? इंटेंसिफाइंग, बहुत ज्यादा तीव्र हो रहा है स्टैंड ऑफ। किसके साथ? वॉलमार्ट की जो यूनिट है, फ्लिपकार्ट को वॉलमार्ट ने खरीद लिया था, तो वॉलमार्ट की यूनिट फ्लिपकार्ट और अमेजन के साथ स्टैंड ऑफ जो है उसमें झुकने की, अ, इरादा नहीं है इसका, बिल्कुल नहीं झुकेगी। विच आर बोथ, विच किसके लिए आ रहा है? अमेजन और फ्लिपकार्ट के लिए है, दोनों ही हैं, वो कोर्ट में है। Battling an attempt by the competition commission, और ये क्या कर रही है कोर्ट में, ये लड़ रही हैं। An attempt by the competition commission of India, Bharat का जो कंपटीशन कमीशन है, एक आयोग है जो प्रतिस्पर्धा आयोग कह सकते हैं उसको, कंपटीशन कमीशन के द्वारा जो एक अटेम्प्ट है किया गया है, उसको ये क्या कर रही है, बैटल कर रही है। टू रीओपन ए प्रोब, और ये कंपटीशन कमीशन क्या चाहता है कि चाहता है कि जो जांच थी उसको वापस से खोला जाए, उसको रीओपन किया जाए इनटू देयर बिजनेस प्रैक्टिसेस। और जांच किसकी? जांच है उनके बिजनेस प्रैक्टिसेस की। प्रैक्टिसेस का मतलब जिस तरीके से वो बिजनेस करते हैं उन तौर तरीकों की जांच की जाए, ये चाह रहा था कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, और इसके खिलाफ ये भी कोर्ट में चले गए हैं। प्रोब के साथ इनटू है, ध्यान रखें कि ये नाउन है तब जाके इनटू आ रहा है। If it were a verb here then into would not be used, याद रखिएगा अगर ये वर्ब के रूप में होता तो इनटू नहीं लगता, और ये अगर नाउन के रूप में है तो इनटू लगता है। Same things apply to investigate and investigation. Investigate is a verb, you need not use any preposition. Why? There is a concept. Investigate जो है वो एक ट्रांजिटिव वर्ब है, इट नीड्स एन ऑब्जेक्ट, ठीक है। और अगर आप इनटू लगा देते हैं, प्रपोजिशन लगा देते हैं, तो preposition also will also require an object, तो ऐसा हो नहीं पाएगा वहां पे। लेकिन इन्वेस्टिगेशन नाउन है तो वहां पे इनटू लग जाता है, प्रोब नाउन है यहाँ पे इनटू लग जाता है, ध्यान रखिएगा इस चीज को।
तो यहाँ तक की अगर बात करें तो किन यहाँ पे कह रहा है कि केंद्र सरकार जो है वो यहाँ पे लगता है कि संकेत दे रही है अपने इरादे का कि ये अडिग रहेगी, जिद पकड़े हुए है। किस चीज़ की, जो स्टैंड ऑफ यहाँ पे चल रहा है, इसका जो लड़ाई चल रही है वॉलमार्ट की कम यूनिट फ्लिपकार्ट और अमेजन के साथ, उसमें ये पीछे हटने वाली नहीं है। अब बीच में यह परिचय दिया फ्लिपकार्ट और अमेजन का कि दोनों कंपनी जो है कोर्ट में है, किस लिए ये लड़ रही हैं केस, किसके खिलाफ केस लड़ रही हैं कि कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया जो है उसने कहा है कि हम वापस से उस जांच को ओपन करना चाहते हैं कि उनकी बिजनेस प्रैक्टिसेस क्या है, वो किस प्रकार से बिजनेस करते हैं, हम फिर से जांच करना चाहते हैं, तो उसके खिलाफ ये लड़ाई लड़ रही हैं। तो ना तो ये हटने को पीछे तैयार, ना गवर्नमेंट हटने को तैयार। यहाँ तक कि अगर बात करें तो सेंटर सब्जेक्ट था, इसकी वर्ब अपीयर्स है, फिर डिग इन इट्स हील्स ये बता दिया मैंने आपको, विच यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन जो अमेजन और फ्लिपकार्ट के लिए है, इसकी वर्ब are है। और बाकी यहाँ पे अगला सेंटेंस देखते हैं, the two large e commerce players, दो बड़े-बड़े जो ई कॉमर्स प्लेयर्स हैं, कंपनीज हैं, मतलब अमेजन और Flipkart, have had to, have had to देखो क्या ये ऐसा हो सकता है हैड हैव टू, तो ये कभी नहीं होगा क्योंकि हैड हैव हैज ये सब अपने बाद में, चूंकि ये तो हेल्पिंग वर्ब हो जाएंगी, अपने बाद में जो भी मेन वर्ब लेंगी वो हमेशा थर्ड फॉर्म के रूप में लेंगी, तो यहाँ पे हैव है, इसका थर्ड फॉर्म आ चुकी है। अगर मैं हैड पहले लगा दूंगा तो फिर हैव थर्ड फॉर्म नहीं होगी, तो वो गलत हो जाएगा सीक्वेंस। तो कह रहा है कि ये तो दो बड़ी बड़ी ई कॉमर्स कंपनीज हैं, इन्होंने क्या किया है, हैव हैड टू, इनको करना पड़ा है। हैव टू हैज टू का प्रयोग कब करते हैं, जब अंडर कंपल्सन कोई भी काम करना पड़ता है तो इनको करना पड़ा है। कंटेंट विद, कंटेंट विद का मतलब होता है डील विद, तो इनको निपटना पड़ा है किससे, एक्यूजेशंस मतलब चार्जेस, आरोपों से, आरोप को बोलते हैं एक्यूजेशन। तो इनको आरोप झेलने पड़े हैं, आरोपों से जूझना पड़ा है। आरोप क्या थे, that their pricing practices are skewed, कि जो भी वो कीमतें निर्धारित करते हैं ना प्रोडक्ट की, वो सब की सब झुकी हुई होती हैं, डायरेक्टेड होती हैं टुवर्ड्स एनी पर्सन, एनी मतलब, अ, कंपनी, ठीक है। स्क्यूड का मतलब किसी खास की तरफ झुकाव होना पक्षपातपूर्ण तरीके से। तो उनकी जो प्राइसिंग प्रैक्टिसेस हैं वो झुकी हुई होती हैं किसके फेवर में, सेलेक्ट सेलर्स, कुछ चुने हुए सेलर्स। अब सेलेक्ट जो है वो एडजेक्टिव है, सेलर्स है वो नाउन है, ठीक है। ऑन देयर प्लेटफॉर्म्स, जो उनके प्लेटफॉर्म पे कुछ विक्रेता हैं उनकी, उनके फेवर में ये मतलब अपनी प्राइसेस डिसाइड करते हैं। एंड देयर डिस्काउंटिंग पॉलिसीज, और उनकी जो डिस्काउंट देने की पॉलिसीज हैं, हैव हर्ट ऑफलाइन रिटेलर्स, उन्होंने ऑफलाइन रिटेलर जो दुकानदार ऑफलाइन सामान बेचते हैं उनको इन काम करने के तरीकों ने आहत किया। देखो डिस्काउंट पे सामान मिलेगा तो निश्चित रूप से एक जो कंज्यूमर है वो वहीं से खरीदेगा, तो इस पे मारा जाता है कौन, जो दुकानदार है वो मारा जाता है, ठीक है। यहाँ तक समझेंगे फिर से। तो दो बड़ी जो ई कॉमर्स कंपनियां हैं उनको डील करना पड़ा है, निपटना पड़ा है आरोपों से। आरोप क्या हैं कि उनकी प्राइस प्रैक्टिस, प्रैक्टिस जो हैं वो क्या हैं, झुकी हुई हैं, कुछ, अ, सेलेक्ट सेलर्स हैं उनके फेवर में, उनके प्लेटफॉर्म पर, और उनके डिस्काउंटिंग पॉलिसीज़ हैं, उन्होंने ऑफलाइन रिटेलर्स को क्या किया है, हर्ट किया है। हर्ट की तीनों फॉर्म सेम होती हैं भाई, हर्ट हर्ट हर्ट, इस कारण से ये थर्ड फॉर्म है। अब यहाँ पे अगर देखें तो ई कॉमर्स प्लेयर सब्जेक्ट था, हैव हैड इसकी वर्ब थी, फिर, अ, प्रैक्टिस सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब आर, ये भी आप हाईलाइट कर लेना इसको।
ठीक है, इसके बाद में देयर डिस्काउंटिंग पॉलिसी सब्जेक्ट था, हैव इसकी वर्ब है। आगे देखिए, the fact that the latest changes expressly, expressly का मतलब क्लियरली। अब फैक्ट क्या है कि जो लेटेस्ट चेंजेस हैं, हाल ही में जो बदलाव किए गए हैं, वो क्लियरली सीख, वो चाहते हैं बदलाव या उन बदलावों में डिमांड है, टू इंश्योर, ये सुनिश्चित करने की, that none of an e commerce entities, कि जि-, जो भी ई कॉमर्स एंटिटी हैं उनमें से कोई भी ऐसी ई कॉमर्स एंटिटी के रिलेटेड पार्टीज जो हैं, मतलब ई कॉमर्स कंपनी से संबंधित जो भी संबंधित पार्टीज हैं उनमें से कोई भी नहीं, और साथ में जो एसोसिएटेड एंटरप्राइज मतलब उनसे जुड़े हुए जो बिजनेसेस हैं, एंटरप्राइजेस कोई भी दुकान वगैरह को मान लो, है ना, तो बिजनेस एंटरप्राइजेस होता है, और जुड़े हुए जो एंटरप्राइजेस हैं उनमें से कोई भी इज एनलिस्टेड, वो एनलिस्टेड नहीं है, सूचीबद्ध नहीं है, किस रूप में, एक सेलर के रूप में, फॉर सेल, किस लिए कि आप सेल नहीं निकाल सकते कंज्यूमर्स के लिए डायरेक्टली, सीधे तौर पर। तो ये जो चीज़ है ये भी क्या कर सकती है, इंपैक्ट कर सकती है सेवरल प्लेटफॉर्म्स, अनेकों प्लेटफॉर्म्स पे, that retail product supplied by vendors with arm's length ties, वो प्रोडक्ट्स, वो प्लेटफॉर्म्स जो कि retail products supplied by vendors with arm's length ties. देखो आर्म लेंथ का मतलब होता है थोड़ा सा दूरी बना के रखना, आर्म की लेंथ तक दूरी, मतलब एक हाथ की दूरी बना के रखना। क्लोज मतलब इंटीमेसी में नहीं होना। वेंडर्स का मतलब होता है विक्रेता, ठीक है। तो ये क्या कर सकता है, ये प्रभावित कर सकता है अनेकों प्लेटफॉर्म्स को। That retail products supplied by vendors, जो कि क्या करती है, प्लेटफॉर्म्स कौन से प्लेटफॉर्म जो कि प्रोडक्ट्स को रिटेल में बेचते हैं, जो, अ, वेंडर्स के द्वारा बेचे जाते हैं, और किस टाइज में, मतलब थोड़ा सा इंटीमेसी इनमें नहीं होती, इस पर संबंध इनमें नहीं होता। एक बार फिर समझ ढंग से इसको कि जो फैक्ट है कि भाई लेटेस्ट चेंजेस हैं वो क्लियरली यहाँ पे चाहते हैं कि भाई इन चेंजेस का मकसद क्या है ये बता रहा है। तो लेटेस्ट चेंजेस जो हैं इसकी वर्ब होगी सीक, एक्सप्रेसली यहाँ पे एडवर्ब है, तो क्लियरली इन चेंजेस के माध्यम से ये चाहा गया है सुनिश्चित करना, इंश्योर का मतलब सुनिश्चित करना है। अगर I N S U R E लगा दोगे तो ये बीमा करना हो जाएगा, और अगर अश्योर कर दोगे A double S U R E तो इसका आश्वस्त करना हो जाएगा। तो फैक्ट कि जो हाल ही में जो बदलाव किए गए हैं इनका उद्देश्य क्या है, सुनिश्चित करना। क्या सुनिश्चित करना कि जो भी ई कॉमर्स एंटिटी है, मान लो कोई भी ई कॉमर्स कंपनी है, उससे संबंधित कोई भी पार्टीज या जुड़े हुए एंटरप्राइजेस, पार्टीज का मतलब यही है सेलर्स हैं, ठीक है, उनमें से यह सुनिश्चित करना कि इनमें से कोई भी जो है वो इस रूप में एनलिस्टेड ना हो, वो इस रूप में एनलिस्टेड ना हो सेलर के रूप में कि वो कंज्यूमर्स को, अ, बेच सकें सामान डायरेक्टली, ठीक है। तो ये जो चेंजेस हैं, ये जो चेंजेस हैं वो क्या कर सकते हैं, ये इम्पैक्ट डाल सकते हैं, प्रभावित कर सकते हैं अनेकों प्लेटफॉर्म्स को, that retail products supplied by vendors with arm's length ties, वो प्लेटफॉर्म्स जो कि वेंडर्स के द्वारा सप्लाई किए जाते हैं आर्म लेंथ टाइज के साथ, ठीक है। यहां से फिर से समझ लो चाहे, भाई यहाँ तक तो समझ में आ ही गया होगा आपको कि कोई भी मतलब यहाँ पे सुनिश्चित करना है इन रूल्स की सहायता से कि कोई भी ई कॉमर्स कंपनी है उससे संबंधित कोई भी पार्टीज या और जो भी एसोसिएटेड एंटरप्राइजेज हैं वो यहाँ पे एनलिस्ट ना हो, ठीक है, एक सेलर के रूप में। किस लिए कि कंज्यूमर्स को सीधा वो सेल करें, इस सेलर के, इस सेलर के रूप में वो सूचीबद्ध ना हो, एनलिस्टेड ना हो। तो ये जो चेंजेस हैं, ये चेंजेस क्या करेंगे यहाँ पे, कुड ऑल्सो इम्पैक्ट सेवरल, देख इसकी वर्ब तो ये हो गई और नन की वर्ब यहाँ पे क्या आ गई, ये इज आ गई। तो could also impact several platforms, तो ये, आ, अनेकों प्लेटफॉर्म्स को प्रभावित कर सकता है। कुड यहाँ पे प्रेजेंट पॉसिबिलिटी के लिए आ रहा है। That retail products supplied by vendors with arm's length ties, तो यहाँ पे कह रहा है कि वो प्लेटफॉर्म्स जो प्रोडक्ट्स को रिटेल में बेचते हैं और वो प्रोडक्ट्स जो कि वेंडर्स के द्वारा बेचे जाते हैं, सप्लाई किए जाते हैं विद आर्म्स लेंथ टाइज, मतलब उनमें कोई घनिष्ठ संबंध नहीं होता, आर्म लेंथ टाइज होते हैं। टाइज कौन से, आर्म्स लेंथ, मतलब जहाँ पे इंटीमेसी नहीं होते, क्लोजली इन्वॉल्व नहीं होते, है ना, उन वेंडर्स के द्वारा सप्लाई के प्रोडक्ट्स को रिटेल में जो बेचते हैं उनको प्रभावित कर सकते हैं। The enforcement of many of these norms, enforcement को लागू करने की क्रिया है। तो जो एनफोर्समेंट है, अब एनफोर्समेंट नाउन है क्योंकि दे लगा हुआ है इससे पहले, इन जो नियम हैं इनमें से अनेकों नियमों को एनफोर्समेंट जो है is bound to, bound to का मतलब सर्टेन है, श्योर है, निश्चित है। तो ये निश्चित है क्या, किस चीज़ के लिए, कि ये निश्चित है कि to spur protracted legal fights, protected मतलब लंबित, आ, क्या कह सकते हो इसको, लंबित मतलब एक्सटेंसिव कह सकते हो, एक्सटेंडेड कह सकते हो, ठीक है, और लॉन्ग कह सकते हो। तो कह रहा है कि जो ऐसे जो कई नियम है ना, इनमें से कई नियम ऐसे हैं जिनका एनफोर्समेंट जो है वो निश्चित रूप से यहाँ पे प्रेरित करेगा। स्पर का मतलब इंस्पायर करना, एनकरेज करना, किस चीज़ को, ऐसी कानूनी लड़ाई को जो काफ़ी लंबे समय तक चलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे केस होगा, कंपनीज केस कर देंगी और ये लड़ाई काफ़ी लंबी चलने वाली है, निश्चित है। बाउंड टू का सर्टेन हो गया, स्पर का इंस्पायर या इनकरेज हो गया, प्रोटेक्टेड का लंबित हो गया। असर्टिंग दैट, ये होता है अनाउंस करना, क्लियरली, uh, कहना। तो ये बताते हुए, ये अनाउंस करते हुए that the amendments were not aimed at conventional flash sales. Conventional मतलब पारंपरिक, ट्रेडिशनल। फ्लैश सेल्स बताया था कि सीमित अवधि के लिए जो सेल निकाली जाती है कंपनियों के द्वारा उसको बोलते हैं। तो जो संशोधन है इनका उद्देश्य ये नहीं था, ये इसके प्रति मतलब इनका एम नहीं था कि कन्वेंशनल सेल्स को टारगेट करना चाहती थी। ऐसा असर्ट करते हुए, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है, गवर्नमेंट ने कहा है कि इट वॉज ओनली टारगेटिंग, कि गवर्नमेंट जो है वो टारगेट कर रही है किसको, सर्टेन एंटिटीज, कुछ कंपनियां हैं उनको, engaged in limiting consumer choice, वो कंपनियां जो लिप्त है किसमें, कंज्यूमर चॉइस को कम करने में, लिमिट करने में। कैसे, by indulging in back to back sales, कि वो बार बार में बैक टू बैक सेल्स लगाती है, इसलिए कुछ कंज्यूमर जो है वो मतलब इसमें, आ, मतलब क्या कह सकते हो, कुछ को फायदा होता है और कुछ को नुकसान हो जाता है, ठीक है। वेयर इन, जिसमें कि ये एडवर्ब है, इन विच इसका मीनिंग होगा, जिसमें कि ये seller does not have the capability कोई सेलर जो है उसके पास क्षमता नहीं होती है टू मीट एन ऑर्डर, किसी भी एक ऑर्डर को पूरा करने की। मीट का मतलब होता है फुलफिल करना, पूरा करना, फिर समझना। तो ये बताते हुए, ये बात डिक्लेयर करते हुए कि जो संशोधन है उनका लक्ष्य कन्वेंशनल फ्लैश सेल्स नहीं है, आप कभी कभार फ्लैश सेल लगाते हो उसमें हमें कोई आपत्ति नहीं है। गवर्नमेंट ने कहा कि हमारा लक्ष्य इतना ही था, हम टारगेट कर रहे थे किसको, ये इट गवर्नमेंट के लिए आ रहा है। अगर आप नरेशन पढ़ चुके हैं, डायरेक्ट डायरेक्ट अगर आप जानते हैं तो आप समझ जाएंगे कि क्या कहानी इसके अंदर हुई, इट कैसे ही आया, ठीक है। कि गवर्नमेंट जो है टारगेट कर रही है किसको, कुछ ऐसे एंटिटीज़, कुछ ऐसी कंपनीज को जो कि लिप्त हैं किस में, कंज्यूमर चॉइस को लिमिट करने में। और कैसे ये लिमिट करने चाह रही है, बैक टू बैक सेल्स लाकर, इसमें लिप्त होकर, इंडल्ज का लिप्त होना, बाई प्रिपरेशन इसलिए आईएनजी लग गया। जबकि एक सेलर जो होता है उसके पास कैपेबिलिटी होती नहीं है कि वो ऑर्डर को पूरा करे। भी कंपनीज भी क्या करे, किसी न किसी विक्रेता से सामान खरीदेगी, अब चूंकि सेल लगा देगी, बैक टू बैक सेल लाएगी तो उसका सामान पूरा करने की ऐसा है ही नहीं, ठीक है। तो वो सामान मतलब इतना भेज ही नहीं पाएगा। तो इस प्रकार से कंज्यूमर की चॉइस जो है ना वो लिमिट हो जाती है, ठीक है। वो मतलब इतनी चॉइसेस, इतनी वैरायटी उनके पास रहती नहीं है। फिर कह रहा है कि in trying to address shortcoming, shortcomings का मतलब कमियां, इन ट्राइंग मतलब कोशिश करने में क्या कि सॉर्ट आउट कर सके। एड्रेस जब वर्ब होता है तो इसका मतलब सॉर्ट आउट है, रिजॉल्व करना है, सुलझाना है। तो कह रहा है कि जो कमियां हैं उसको ठीक करने के प्रयास में in its rules from last year, पिछले साल जो भी इसने रूल बनाए थे सरकार ने, उसमें जो कमियां रह गई थी उसको ठीक करने के प्रयास में द गवर्नमेंट अपीयर्स, गवर्नमेंट ऐसा लगता है to be harking back. Hark back का मतलब होता है रिवर्ट होना, रिटर्न होना, लौटना। ऐसा लगता है गवर्नमेंट फिर से लौट आई है उस एरा में, उस युग में, एरा मतलब युग, ऑफ टाइट कंट्रोल्स, सख्ती वाले नियंत्रण, है ना, मतलब काफ़ी सख्ती बरतेगी, ये जो था ना ओवर रेगुलेशन वाला, तो उसकी ओर जो टाइम इसका था उसको लौटने की ओर ऐसा लग रहा है कि लौट जाएगी वापस से, वापस से सख्ती बरतेगी। तो कह रहा है कि कोशिश कर रही है कि सरकार ने जो कमियां छोड़ी थी पिछले साल, जो रूल्स बनाए थे, इसलिए सरकार यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि फिर से जो टाइट कंट्रोल्स का युग हुआ करता था, वो समय जिसमें सख्ती बरता करती थी, उसकी ओर वापस लौटेगी। Over regulation with scope for interpretive ambiguity. Interpretative का मतलब होता है एक्सप्लेनेटरी, व्याख्यान से संबंधित, किसी चीज़ को इल्यूसिडेट करने से संबंधित, स्पष्ट करने से संबंधित। एम्बिग्यूटी का मतलब होता है, आप कह सकते हो स्पष्ट अर्थ नहीं होना, अनक्लियर होना, क्लैरिटी नहीं होना। तो ओवर रेगुलेशन मतलब जरूरत से अधिक सख्ती, जरूरत से अधिक नियम लगाना, और इसमें स्कोप किसका, इंटरप्रेटेटिव एम्बिग्यूटी, ठीक है, with scope for interpretive ambiguity, मतलब आप रूल तो लगा दोगे लेकिन उसमें आप समझा नहीं पा रहे हो कि रूल लगाया कैसे है, क्लियर नहीं हो उसको लेकर, तो ये जो चीज़ है ना, ये रिस्क है, ये खतरा पैदा करेगी किसका, retarding growth and job creation. ऊपर दे रखा था कि रोजगार सृजन धीमा होगा, ग्रोथ धीमी होगी। In the hitherto expanding e commerce sector, किसमें, अब तक, हिदरटू मतलब अंटिल, अब तक, एक्सपेंड मतलब विस्तृत होता हुआ, फैलता हुआ, फलता फूलता हुआ, अब तक जिसने ग्रोथ की थी ई कॉमर्स सेक्टर ने, उस सेक्टर में जॉब क्रिएशन धीमा होगा, ग्रोथ धीमी होगी अगर आप ओवर रेगुलेशन लेकर आते हो तो। तो ये था दोस्तों आज के इस एडिटोरियल में। उम्मीद करता हूँ each and everything was clear to you. अब आप लोग जरूर से शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं कल एक नए सेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।